हेलो स्टूडेंट्स, सब सभी को आपके अपने channel conceptual study with Ritesh में एक बार पुनः स्वागत है। और ये वीडियो स्टूडेंट्स आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि इस तरीके से आप लोग Tense आज तक कहीं नहीं पढ़े होंगे, ठीक है। क्यों ऐसा बोल रहे हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि जो ये जो Tense हम मतलब कि जो सीखे हैं अपने गजब के तरीके से मतलब बताने वाले हैं आप लोग को, ठीक है। आज तक मतलब इस तरह से एक्सप्लेनेशन आप लोग को कहीं नहीं मिला होगा। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा स्टूडेंट्स, और बहुत ही ज़्यादा अंदर तक समझ आने वाला है, ठीक है। कभी जीवन में भूल कर भी नहीं भूलेंगे इस तरह से, आप चाहेंगे तो भी नहीं भूलेंगे, ठीक है, ऐसा है। तो स्टूडेंट्स आप लोग को पूरा लास्ट तक देखना है वीडियो, और चैनल में नए होंगे तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर प्रकार के जिस आप लोग कमेंट करते हैं जिस प्रकार के उस प्रकार के वीडियो आप लोग को देखने मिल देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वो चैनल आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये एरर करेक्शन में भी यूज होता है स्टूडेंट्स, ठीक है, सेमेस्टर टू वालों के लिए। तो ये सेमेस्टर टू वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, उन्हीं के कहने पर ये वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये Tense सारे लोगों के लिए। अब देखिए Tense, Tense होता है क्या? तो Tense समय होता है स्टूडेंट्स। जैसे कि आप लोग समय जान रहे हैं, ठीक है। हम लोग के पास तीन टाइप के समय रहते हैं, तीन तरह का समय रहता है। जैसे कि एक जो बीत चुका है, एक जो अभी वर्तमान में चल रहा है, एक जो आने वाला है, ठीक है। जैसे कि कल हम खाना खाए थे, आज खाना खा रहे हैं या खा चुके हैं, या फिर मतलब खा रहा हूँ, मतलब कुछ भी कर रहे हैं, मतलब आज ही ना कर रहे हैं, ये हो गया, ठीक है। और खाऊंगा, ये तो आपको भविष्य, आपके लिए भविष्य का बात हो गया, ठीक है। तो तीन ही तरह का बात हम लोग करते हैं। अगर ये Tense सीख जाएंगे तो आप लोग तीन तरह का ही बात करते हैं, तो तीनों तरह का बात इंग्लिश में बोलना सीख जाएंगे और बहुत ही बेहतर तरीके से बोल पाएंगे, ठीक है। और बाकी भी है प्रीपोजिशंस वगैरह, अगर आप लोग कमेंट कीजिएगा तो उनका भी वीडियो आएगा, ठीक है। तो ये Tense जो है स्टूडेंट्स आप लोग का इसको हिंदी में कहते हैं काल या फिर समय, ठीक है। और समय को तीन भागों में बांटा गया, Present tense, past tense, future tense. Tense को आप लोग समय बोल लीजिए, काल बोल लीजिए, ठीक है। तो तीनों में से कुछ भी बोल लीजिए। समय इसको मान लेते हैं Tense मतलब टाइम, ठीक है। अब देखते हैं जो टाइम होता है तीन प्रकार के होते हैं। एक प्रेजेंट में जो चल रहा होता है वो होता है, एक पास्ट में जो बीत चुका है वो होता है, और एक फ्यूचर में जो आने वाला है वो होता है। तो Present Tense को कहते हैं हिंदी में वर्तमान काल या वर्तमान का समय, अभी का समय, ठीक है। Past Tense को कहते हैं भूतकाल या बीता हुआ समय, और Future Tense को कहते हैं भविष्यत काल, यानी कि भविष्य का समय या फिर आने वाला समय, ठीक है। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स इतना दूर तक आप लोग को समझ में आ गया होगा कि समय तीन प्रकार के होते हैं। एक किनको किनको कहते हैं, कौन सा चीज़ किस नाम से जानते हैं। जो बीत गया है उसको Past Tense के नाम से जानते हैं, उसका नाम रख दिए हम लोग Past Tense. जो आने वाला है उसका नाम रख दिए Future Tense, और जो भी वर्तमान में चल रहा है उसका नाम रख दिए Present Tense, ठीक है। तो इतना दूर तक आप लोग को क्लियर हो गया स्टूडेंट्स, ठीक है।
अब तीन ठो आप लोग को और कुछ समझना है, ठीक है, तीन चीज़ें आप लोग को समझना है, तो तीन चीज़ें नहीं चार चीज़ें समझना है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये अगर आप लोग समझ लिए तो Tense आपके एकदम मतलब कि चुटकियों में ख़त्म होने वाला है, ठीक है। और इतना कम समय में इतना अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ आज तक वीडियो नहीं देखे होंगे स्टूडेंट्स, ठीक है, यूट्यूब में, तो ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है, चैनल को, और लाइक भी कीजिएगा स्टूडेंट्स, ठीक है, अगर अच्छा लगे कमेंट भी कीजिएगा। तो जैसे कि स्टूडेंट्स इनडेफिनेट, ठीक है, हम लोग जैसे कि बातों बातों में बहुत सारे लोग कहते हैं, आप लोग को मान लेते हैं इस चारों का हिंदी इंग्लिश कुछ नहीं पता है, ठीक है, आप लोग जो जानते थे सारा भूल जाइए। अब देखिए इनडेफिनेट लिखा हुआ है, इनडेफिनेट मतलब कुछ नहीं जानते हम लोग, तो कभी-कभी सुने होंगे, कहीं सुने होंगे कि डेफिनेटली मैं ये काम करूँगा, तो डेफिनेटली ये काम करूँगा, इसका मतलब क्या हुआ, वो एकदम निश्चित रूप से वो काम करेगा। लेकिन यहाँ क्या लिखा हुआ है, इनडेफिनिट। इनडेफिनिट मतलब वो निश्चित रूप से नहीं करेगा, ठीक है, अनिश्चित है, उसका कोई कोई सीमा नहीं, मतलब कोई पक्का बात नहीं है, उसका अनिश्चित है। जैसे कि मैं घर जाऊंगा तो कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं घर ही जाऊंगा, ठीक है। इधर अगर आम का पेड़ रह गया तो आम के पेड़ में भी चढ़ जाऊंगा, आम खा लूँगा दस पंद्रह ठो, ठीक है, उसके बाद घर जाऊंगा, उसका कोई निश्चित नहीं, तो उसको अनिश्चित किसको कहेंगे, इनडेफिनेट को कहते हैं, ठीक है। अब देखिए कंटिन्यूअस, आप लोग जो जानते थे इसके बारे में भूल जाइए, ठीक है। अब कंटिन्यूअस के मतलब क्या होता है, जैसे कभी भी सुने होंगे कि कंटिन्यू में ये काम करता ही रहा, करता ही रहा हूँ आज तक, जैसे कि किसी के मुंह से सुने होंगे कि मैं इतने सालों से कंटिन्यू यह काम करता रहा हूँ, ये काम मतलब करते रहे हैं, ठीक है। तो वो कंटिन्यू मतलब कोई काम करते रहना, यानी कि कोई काम चल ही रहा है, ठीक है, चल ही रहा है। जैसे कि मैं खेल रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं गा रहा हूँ, मैं पी रहा हूँ, मैं खा रहा हूँ, मैं नहा रहा हूँ, मैं धो रहा हूँ, जितने भी चीज़ें हैं, ठीक है। रहा हूँ मतलब कि अभी काम कर रहा रहा था मतलब कोई काम कर रहा था, रहूँगा मतलब कि कोई काम करता रहूँगा। तो ये जो कंटिन्यू है स्टूडेंट्स, कंटिन्यूअस है, ये किसी काम को चलते रहने को बताता है। और इनडेफिनिट किसको बताता है, अनिश्चित। उसके बारे में कोई ज़रूरी नहीं है कि वो निश्चित रूप से घर ही जाएगा। कोई बच्चा जा रहा है, जैसे कि बोलेंगे समर घर जा रहा है मतलब जाता है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि आज भी घर ही जाएगा, ठीक है। हो सकता है वो आज कहीं दूसरी जगह अपने फ्रेंड्स के साथ खेलने चला जाए, हो सकता है वो आम के पेड़ में चढ़ जाए, हो सकता है वो किसी दूसरे जगह चल जाए, ठीक है। तो ये अनिश्चित है और ये किसी काम के चलते रहने का बोध कराता है। आप देखिए परफेक्ट, इसके बारे में जो जानते थे भूल जाइए आज से, ठीक है, मतलब अभी के लिए भूल जाइए, और जो अभी हम बताएंगे उसको पूरा एकदम अंदर तक जाने दीजिएगा, ठीक है। जैसे कि बहुत सारे जगह आप सुने होंगे कि ये परफेक्ट तरीके से यह काम किया हूँ, मतलब कि कोई काम को बढ़िया तरीके से किया किया मतलब कि कर चुका हूँ, ठीक है। तो इसका हिंदी क्या हुआ, किसी काम को कर चुकना, ठीक है। जैसे कि मैं खा चुका हूँ, मैं पी चुका हूँ, मैं नहा चुका हूँ, मैं नहा चुकूँगा, मतलब ये फ्यूचर में है तो ये नहा चुकूँगा, पास्ट में तो मैं नहा चुका था, अभी चल रहा तो मैं नहा चुका हूँ, ठीक है। तो यही तीन टाइप के होंगे। तो परफेक्ट मतलब कोई काम हो चुका है, ठीक है। अब देखिए फिर इधर रिवाइज करते हैं। इंडेफिनिट मतलब अनिश्चित, कंटिन्यूस मतलब कोई काम चल रहा है, परफेक्ट मतलब कोई काम हो चुका है, और परफेक्ट कंटिन्यूस मतलब परफेक्ट यहाँ से भी दिया हुआ है, कंटिन्यूस यहाँ भी से भी दिया दिया हुआ है, यानी कोई काम हो भी चुका है परफेक्ट तरीके से और कंटिन्यूस चल भी रहा है। जैसे कि मैं सुबह से खाता रहा हूँ, मतलब कि खाता ही इतना तो कोई नहीं खाता है, ठीक है। तो इसका उदाहरण चेंज करते हैं, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं कि मैं सुबह से पढ़ता रहा हूँ, पढ़ता रहा हूँ मतलब कुछ चैप्टर्स पढ़ भी चुके हैं, कुछ चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है, मतलब कि काम हो भी चुका है और चल भी रहा है। जैसे कि मैं 2017 से विद्यालय, इस विद्यालय में पढ़ता रहा हूँ, मतलब कि आ, कुछ साल पढ़ भी चुके हैं और कुछ अभी पढ़ भी रहे हैं, मतलब कि हो भी चुका है काम और चल भी रहा है, ठीक है। तो आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। तो इनडेफिनेट मतलब अनिश्चित हो गया, कंटिन्यूस मतलब कोई काम चलने का बहुत परफेक्ट मतलब हो चुका है, और परफेक्ट कंटिन्यूस मतलब कि हो भी चुका है और चल भी रहा है। तो इतना चीज़ बताएं जो उसको ध्यान से सुनिएगा। अब देखिए सारा को क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को आ, लिख देना है, ठीक है। अब जैसे कि देखिए इंडेफिनेट है तो इंडेफिनेट कितने प्रकार का होगा, तीन प्रकार का। कंटिन्यूस है कितने प्रकार का, तीन प्रकार का। परफेक्ट है कितने प्रकार का, तीन प्रकार का। परफेक्ट कंटिन्यूस कितने प्रकार का, तीन प्रकार का। और तीन कौन से प्रकार हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर है। अब देखिए यहाँ क्या होता है, इंडेफिनेट भी तीन प्रकार का होता है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। कंटिन्यूस भी तीन प्रकार का, जैसे कि एक कोई काम चलते रहने का बोध है ना, जैसे मैं खा रहा था, मैं खा रहा हूँ, मैं खा रहा हूँ, खाता रहूँगा। अब देखिए इंडेफिनेट में क्या है, मैं चलता हूँ, मैं चलता था, मैं चलता रहूँगा। अब देखिए परफेक्ट में मैं खा चुका था, मैं खा चुका हूँ, मैं खा चुकूँगा। अब देखिए यहाँ पर मैं मतलब उन्नीस सौ संतानवे से यह काम कर चुका था, करता रहा था, और उन्नीस सौ संतानवे से यह काम करता रहा हूँ, उन्नीस सौ संतानवे से यह काम करता रहूँगा, ठीक है। तो ये जो है स्टूडेंट्स, ये तीन तीन प्रकार के, पास्ट, फ्यूचर और पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, ठीक है। तो इन्हीं को यहाँ लिख देना है। प्रेजेंट में है तो present indefinite tense, past indefinite tense, future indefinite tense, ये तीनों हो गया इंडेफिनेट का। फिर present continuous tense, past continuous, future continuous tense, फिर present perfect tense, past perfect tense, future perfect tense. अब देखिए इट और यहाँ फिर है present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future perfect continuous tense. अब जो है स्टूडेंट्स इतना दूर तक आप लोग को तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है, इसमें ज़रा भी डाउट नहीं हुआ होगा। अब देखिए इसमें कुछ कुछ मेन चीज़ें भी है, कुछ इसमें सूत्र भी लगेंगे, ठीक है। तो उन सूत्रों को स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है, और उनका हिंदी भी आप लोग को बताएंगे, और आप लोग हिंदी बोलना मतलब इंग्लिश बोलना सीखेंगे भी बढ़िया तरीके से, ठीक है।
कैसे सीखेंगे स्टूडेंट्स, क्योंकि इसमें जो है सो तीन ही प्रकार का समय होता है और तीनों प्रकार में क्या क्या कब कब बोलना है ये सारा कुछ आप लोग जान जाएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे जो है सो विलेज से हैं, यानी कि गाँवों से हैं, तो वे लोग जो है स्टूडेंट्स अच्छे से इंग्लिश नहीं बोल पाते। बहुत सारे कोर्सेज भी खरीदते हैं लेकिन नहीं बोल पाते हैं, ठीक है, उनका मुंह में नहीं आता। तो ये जो वीडियो है स्टूडेंट्स, इस वीडियो को देखने के बाद, इसके बाद वाले वीडियो को देखने के बाद आपका मुंह में इंग्लिश आने लगेगा, ठीक है, और आप चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। आप भूल कर दिखाए, आपका टेस्ट लेते हैं। अब देखिए प्रेजेंट मतलब क्या होता है, अभी जो वर्तमान में है। पास्ट मतलब क्या होता है, जो बीत चुका है। फ्यूचर मतलब क्या होता है, जो आने वाला है। इंडेफिनिट मतलब अनिश्चित, कंटिन्यूस मतलब चल रहा है, परफेक्ट मतलब हो चुका है, परफेक्ट कंटिन्यूस मतलब क्या हुआ, चल भी रहा है और मतलब हो भी चुका है और चल भी रहा है। तो आप लोग भूले नहीं भूले ना, आगे आने वाले एक ठो और वीडियो आएगा, ठीक है। अभी जो थोड़ा सा हम एग्जाम से दे कर आए तो आ, मेरा मतलब कि नींद लग गया था, तो अभी कुछ देरी के बाद हम जगे हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसलिए आप लोग का लेट हुआ, नहीं तो आप लोग आप लोग का दोनों वीडियो को मिक्स करके एक ही वीडियो में आता, ठीक है। तो ये जो अगला इसका पार्ट है स्टूडेंट्स, आप लोग देखना न भूलिएगा, उसमें भी मेन चीज़ें ही दिए होंगे, ठीक है। उनको देखने के बाद आप लोग को पूरा क्लियर हो जाएगा, एरर करेक्शन का उसी में दिया होगा, ठीक है। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब वगैरह कहाँ कुछ क्या किस में लगता है, तो सारा कुछ। तो ये वीडियो कैसा लगा स्टूडेंट्स, आप लोग को याद रहा या ना रहा, आप लोग ज़रूर से बताइएगा, ठीक है। और किस किस पर वीडियो बनाना उचित है तो आप लोग ज़रूर से बताइएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही बताना स्टूडेंट्स। अगर आप चैनल में नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आप लोग को आने वाले समय में बहुत सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है, ठीक है। तो thanks for watching students, फिर मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।